नमस्कार दोस्तों दोस्तों मैंने बहुत लोगों को देखा है भई कि वो ऐसे ट्रेक्टर छोड़के नए ट्रेक्टर लेने की सोचते हैं और बाद में लेने के बाद क्या होता है कि भई जब उसकी किस्त आती है जब उसकी EMI आती है तो भई उसको देने में दिक्कत हो जाती है कईयों का तो hard tight हो जाता है भई आपको पता ही है किसान की क्या हालत चल लही है और अगर बंदे के पास मालो कोई दूसरा income source है तो भई वो तो जहल जाता है अब जिसको पता है भई मुझे यही बोना है यही काटना है मतलब आप यह समझो कि नए जासा ही मिल जागा, जैसे सामने कड़ा है, और ऐसी ऐसी कंडीशन में ट्रैक्टर मिल जाँगे आपको, बहूसे ट्रैक्टर तो ऐसे बिल्कुल नामात रही चले वी होता है, कुछ ऐसे मिल जाते हैं कि बिल्कुल लोगों ने गिसा रखा होता है और यह आप जो सामने खड़ा देख रहे हैं भाई एकदम साफ सुतरा ट्रेक्टर है अभी मैं आपको पास में से ले जाकर दिखाऊंगा इसमें क्या क्या चीजें नहीं है या पुरानी है या कितना काम हो रखाए पुराना ट्रेक्टर है काम तो ही रखा हो अब किसी का हो फिर कोई दिखन रहती है यह रहता है कि काम अच्छी तरी के सहर रखा अब जो सामने आप देख रहे हैं एकदम साफ सुतरा ट्रेक्टर है और बड़ी अच्छी कंडिशन में रखा है भी बंदे ने बिलकुल संबाल के एकदम तंद्रोस थालत में ऐसे बहुत सकते हैं इंजन भी एकदम जब रसते आपको स्टार्ट करके भी दिखाऊंगा मैं अब मैं इसको मैं आपको क्लोज जाके दिखाता हूं यह देखी स्टीकर भी भी बिलकुल नए वाले जो स्टीकर होते हैं वही अभी तक लगे हुए हैं वही तक अभी तक च्छपे हुए हैं और आप देखी यहां पर यह जो बाहर से हम कुछ बंपर वेरा लगाते हैं तो उसकी जो फ्रेट होते हैं जो चूड़ी होती उस पर भी क्याप अभी पुराने लगा हुआ है इस पर वो हटाया नहीं अभी तक और जो पेंट है मुझे लग रहा है पेंट भी इसका साथ वाला थोड़ी बहुत जगा आपको कुछ जगा पर मिल सकता है जैसे मैं पीछे से दिखाता हूं इसको यह कुछ हच बगर है वेल्डिंग होई जाती है आपको पता ही है लिफ्ट वगर का काम भी होई जाता है आप यह देखिए यह पीछे से खुला हुआ है पहले भी और यह द देने से पहले आप चला के जुरूर देखें एक बार उसको पूरी तरह है चेक कर लें आगे से पीछ तक भई कंडिशन उसकी कैसी है यह देखिए यह पंप इसका मुझे लग रहा दुबारा डला हुआ है क्योंकि यह लग सा दिख रहा है बाकी पूरे ट्रेक्टर से इसक चलने में भी बड़िया ही है आप यह समझ लो आपको वीडियो कैसी लगी अच्छी लगी लाइक करना शेर करना धन्यवाद